नमस्कार, मैं K M Saini, lecturer mechanical production engineering department, government Ramchandra Khetan polytechnic college Jaipur, आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम Forgingprocesses के बारे में बात करेंगे, जिसमें स्पेशली हम बात करेंगे Forging प्रोसेस में जो drop forging और PressForging operations जो होते हैं या प्रोसेस जो होते हैं उनमें क्या डिफरेंसेस हैं, तो उनके डिफरेंसेस के बारे में अपने बात करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि drop forging और PressForging जो forgingprocesses हैं उनको कैसे डिफरेंशिएट करेंगे और कैसे डिफाइन करते हैं अपने देखते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे drop forging और PressForging के बारे में। तो सबसे पहला जो डिफरेंस है वो इनकी डेफिनेशन का ही है कि किस प्रकार के प्रोसेस को अपने ये drop forging बोलेंगे और किस प्रकार के प्रोसेस को PressForging बोलेंगे। तो जैसा कि अपने जानते हैं कि drop forging में क्या होता है कि जो मेटल होता है उस पर कंटिन्यूअस इम्पैक्ट लोडिंग की जाती है, हैमर्ड किया जाता है उसको और उसको फोर्स किया जाता है कि वो डाई कैविटी में फ्लो करे। तो ये तो drop forging है जिसमें इम्पैक्ट कंटिन्यूअस इम्पैक्टिंग के द्वारा मटेरियल को डाई कैविटी में फ्लो किया जाता है, जबकि PressForging में कंटिन्यूअस इम्पैक्ट नहीं होते, उसमें ग्रेजुअली धीरे धीरे प्रेस के द्वारा उसको मटेरियल को कंप्रेस किया जाता है और उसको फोर्स किया जाता है कि वो डाई कैविटी में फ्लो करे और उसको फिल करे। तो बेसिक डिफरेंस तो यही है कि drop forging में इम्पैक्ट लोड्स आते हैं और PressForging में कंप्रेसिव लोड आते हैं और ग्रेजुअल लोड्स होते हैं वो। दूसरा जो डिफरेंस है वो ये है कि कितने स्ट्रोक में ये ऑपरेशन कंप्लीट होता है, यानी कि drop forging में है जो प्रोसेस है वो मल्टीपल स्ट्रोक में कंप्लीट होता है, बार बार रिपीटेटिव उस पर हैमरिंग की जाती है और डाई कैविटी में मटेरियल को फिल किया जाता है। जबकि PressForging में क्या होता है कि ये जो सारा प्रोसेस जो है वो एक ही सिंगल स्ट्रोक में कंप्लीट हो जाता है, धीरे धीरे उसको कंप्रेस किया जाता है और फाइनली उसको फुल फ्लैश कंप्रेस करके उसमें वो मटेरियल को फिल कर दिया जाता है। तो दूसरा इनमें डिफरेंस है कि drop forging में मल्टीपल स्ट्रोक में कंप्लीट होता है और PressForging में सिंगल स्ट्रोक में प्रोसेस कंप्लीट होता है। इसी प्रकार तीसरा जो डिफरेंस है वो है अलाइनमेंट का, कि जो डाई के दो पार्ट होते हैं, अपर हाफ और लोअर हाफ, उन दोनों पार्ट का अलाइनमेंट कैसे होगा। तो उन दोनों पार्ट्स को अलाइन करने के लिए drop forging में थोड़ी डिफ़िकल्टी होती है, क्योंकि उसमें कंपिटिटिव।
रिपीटेटिव लोड्स आते हैं या इम्पैक्ट लोड्स आते हैं, बार बार स्ट्राइक करता है उस पर, तो उस वजह से उन दोनों जो डाई है उनका दोनों का अलाइनमेंट करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। लेकिन PressForging में क्या होता है कि इन दोनों डाई के जो पार्ट्स हैं या दोनों हाफ हैं उन दोनों का अलाइनमेंट करना इजी होता है, कंपेरेटिवली इजी होता है, क्योंकि जो डाई के पार्ट्स हैं वो धीरे धीरे मूव करके एक दूसरे के पास आते हैं, तो इसलिए उनमें अलाइनमेंट बार लगा के उनको मैच किया जा सकता है। तो यहाँ अलाइनमेंट इजीली होता है क्योंकि डाई जो है वो धीरे धीरे मूव करती है, और drop forging में अलाइनमेंट डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि इसमें इम्पैक्ट आती है, रैम जो है वो बार बार इम्पैक्ट करती है, तो उसके साथ में जो अपर हाफ कनेक्ट होता है जो डाई का, उसका और लोअर हाफ का अलाइनमेंट थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है मैच करना। नेक्स्ट जो अंतर है वो है कि drop forging है वो PressForging के मुकाबले में धीरे धीमा प्रोसेस है, क्योंकि इसमें जो है कि जो Forging का प्रोसेस है वो मल्टीपल स्ट्रोक में कंप्लीट होता है, यानी कि एक से ज़्यादा स्ट्रोक में ये कंप्लीट होता है, तो इसमें समय भी ज़्यादा लगता है। जबकि PressForging में ऐसा नहीं होता है, ये drop forging की तुलना में फास्टर प्रोसेस है, क्योंकि इसमें कंप्लीट जो प्रोसेस है वो एक सिंगल स्ट्रोक में ही कंप्लीट हो जाता है। अब हम आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो डिफरेंस है कि पावर कहाँ से मिलेगी अपने को। Drop forging में जो है वो जो हम यूज़ करते हैं हैमर्स यूज करते हैं, वो generally power operated hammers use करते हैं, जिनसे कि अपने को इम्पैक्ट लोडिंग या जो पावर मिलती है वो है। और PressForging में क्या करते हैं कि अपने पावर ऑपरेटेड प्रेस यूज करते हैं। अब वो प्रेस जनरली हाइड्रोलिक भी होती हैं, न्यूमेटिक भी होती हैं और मैकेनिकल भी होती हैं। ऐसे ही जो ये हम हैमर यूज करते हैं, ये हैमर न्यूमेटिकल हैमर भी होते हैं और स्टीम ऑपरेटेड हैमर भी होते हैं और हाइड्रोलिक हैमर भी होते हैं, इलेक्ट्रिकल हैमर भी होते हैं। तो यहाँ जो फिफ्थ जो डिफरेंस था कि जो पावर ऑपरेटेड हैमर्स यूज करेंगे और एक में प्रेस यूज करेंगे। तो drop forging में अपने हैमर्स यूज करते हैं और PressForging में अपने प्रेस यूज करते हैं। अब जैसे हैमर्स यूज करते हैं तो उसके कम कंटिन्यूस इम्पैक्ट से आवाज़ भी आएगी, नॉइज़ भी क्रिएट होगी, जर्क्स भी आएंगे, तो ये drop forging में ये चीज़ें कॉमन होती हैं। लेकिन इसके विपरीत PressForging जो है इसमें किसी प्रकार के जर्क नहीं आते, किसी प्रकार की आवाज़ नहीं होती, इनका जो ऑपरेशन या संचालन है वो शांत और स्मूथ होता है।
नेक्स्ट जो है वो है कि drop forging में जो डाई अपने यूज करते हैं उनमें किसी प्रकार के मैकेनिकल मीन्स की ज़रूरत नहीं होती, जो कि उसके अंदर एयर या लुब्रिकेंट जो होता है उसको बाहर निकालने के लिए कोई माध्यम की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि उसमें जो डाई है वो बार बार खुलती बंद होती है और बार बार रिपीटेटिव इम्पैक्ट के थ्रू होती है, तो एयर या जो कोई लुब्रिकेंट है वो बाहर आता जाता रहता है, तो उस वजह से अलग से अपने कोई प्रोविज़न रखने की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन इसके विपरीत जो प्रेस जो है उसकी जो डाइज होती हैं उनमें एक बार अपन ने मटेरियल रख दिया, बिलेट रख दिया, उसके बाद में जब वो कंटिन्यूसली कंप्रेस हो रही हैं और उसके अंदर जो लुब्रिकेंट है और एयर जो एंट्रैप्ट है, तो वो एयर और लुब्रिकेंट को जैसे जैसे मटेरियल उस डाई कैविटी को फिल करता जाएगा, बाहर निकलने के लिए अपने पास में कोई ना कोई मैकेनिकल मीन या वेंटिंग माध्यम होना चाहिए। अगर वो नहीं होगा तो उसमें डिफेक्ट्स आने के चांसेस रह जाते हैं। तो जो डाई है उसके अंदर जब अपना प्रोडक्ट है या जो पार्ट है वो है तो उसके अंदर फिल हो गया, तो उसको बाहर निकालने के लिए भी अपने को उसको इजेक्टिंग मीडियम लगाना पड़ेगा, यानी कि मैकेनिकल इजेक्टिंग मेथड मीडियम भी उसमें इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो PressForging में ये एयर और लुब्रिकेंट एस्केप होने के लिए अपने कोई माध्यम भी छोड़ना पड़ेगा और जो पार्ट है कंप्लीट होने के बाद में उसको निकालने के लिए इजेक्टिंग मेथड भी लगाना पड़ेगा। नेक्स्ट जो है कि drop forging है उसमें जो रैम का ट्रेवल है कि बार बार वो ऊपर से नीचे गिर रही है, तो उसका जो मूवमेंट है उसको अपने ऑटोमेटिकली कंट्रोल नहीं कर सकते, वो इम्पैक्ट लोड के रूप में आती है, तो उसको ऑटोमेटिकली कंट्रोल करना पॉसिबल नहीं है। लेकिन इसके विपरीत जो डाई PressForging है उसमें जो डाई का अपर हाफ का जो ट्रेवल है वो स्मूथ होता है, क्विट होता है और उसको ऑयल फ्लो या जो अपना लिक्विड फ्लो है उसका फ्लो रेट कंट्रोल करके उसकी मूवमेंट को भी कंट्रोल किया जा सकता है। यानी कि PressForging में आप डाई के मूवमेंट को कंट्रोल कर सकते हो, इवन ऑटोमेटिक भी कर सकते हो, तो ऑटोमेटिकली कंट्रोल कर सकते हो। नेक्स्ट जो डिफरेंस है वो है ऑपरेटर की स्किल कि कैसे ऑपरेटर आपको चाहिए। जैसे कि अपने देखते हैं drop forging में बार बार डाई खुलती है, बंद होती है, उसमें इंटरमीडिएट स्टेजेस आती हैं। तो यहाँ आपको जो ऑपरेटर है वो स्किल्ड ऑपरेटर चाहिएगा, उसकी स्किल बहुत हाई लेवल की होनी चाहिए, तभी वो उस पर काम कर पाएगा या उससे प्रोडक्ट बना पाएगा। लेकिन इसके विपरीत जो PressForging है उसमें मैनुअल इंटरप्शन बहुत कम है, मिनिमाइज है, उसने आप अपने उसको ऑटोमाइज कर सकते हैं रे, रैम मूवमेंट को। तो यहाँ पे स्किल्ड लेबर की रिक्वायरमेंट या स्किल ऑपरेटर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। नेक्स्ट जो डिफरेंस है वो है drop forging में बार बार इम्पैक्ट लोड आते हैं, तो इसकी वजह से जो फोर्जिंग्स हैं वो डायमेंशनली लेस एक्यूरेट होती हैं as compare to press forging, और less close dimensionally tolerance can be maintain as compare to press forging. यानी कि drop forging में अपने जो डायमेंशन की एक्यूरेसी है और डायमेंशन पे जो टॉलरेंस है वो क्लोजली मेंटेन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसमें इम्पैक्ट लोडिंग की वजह से फ्लैशेस वगैरह बनने के चांसेस रहते हैं और बनते हैं। इसके विपरीत PressForging में जो डाई की जो डायमेंशंस हैं उनको अपने कंट्रोल करके उस पर अपने क्लोज टॉलरेंस मेंटेन कर सकते हैं और डायमेंशन जो है उस पर भी एक्यूरेसी मेंटेन कर सकते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि drop forging और PressForging के अपने अपने एडवांटेज और डिसएडवांटेज हैं। इन दोनों में कुछ डिफरेंसेस हैं जो अपन ने यहाँ आज चर्चा की है। तो कंपटीशन में भी कई बार इनके बारे में चर्चा की जाती है और बोर्ड एग्जामिनेशन में इन पे बड़ा क्वेश्चन भी बनता है। तो आप सभी लोग इसको थोड़ा ध्यान से पढ़ें और देखें। धन्यवाद।